दोस्तों आज की Video बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और लाजवाब होने वाला है, क्योंकि आज की इस Video में हम डिस्कस करने वाले Credit card के पैसे को अपने Bank Account में ट्रांसफर करने का एक और नया तरीका। जी हाँ दोस्तों, एक और नया तरीका आप लोगों के लिए ढूंढ के लाए हो, जिसके थ्रू आप अपने Credit card के पैसे को आसानी से अपने Bank Account में ट्रांसफर कर पाओगे। तो दोस्तों तरीका क्या रहेगा, किस एप्लीकेशन की मदद लेंगे, चार्जेस लगेंगे क्या, ये सारे डिटेल्स हम इस Video में देखने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, Video को देखना है स्टार्ट से लेकर आखिर तक विदाउट स्किप किए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद पवार और आप देख रहे हैं Vinod The Digital Influencer. तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो, आप मेरे मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुके हैं और आज हम डिस्कस करने वाले Credit card के पैसे को अपने Bank Account में ट्रांसफर करने का एक और नया तरीका। तो दोस्तों जैसे कि मैं आप लोगों को बता दूं, Credit card के पैसे अपने Bank Account में ट्रांसफर करने के लिए जितने भी वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे, हर एक Video में आप लोगों को हर बार बोला जाता है कि आपको छोटे अमाउंट के साथ जाना है। तो दोस्तों जब तक ये ट्रिक चलती है तब तक आपको ये करना है, लेकिन बहुत सारे ऐसे तरीके होते हैं उसमें आप बड़े अमाउंट भी कर सकते हो, जैसे पेटीएम के जैसे। ओके, अभी हम पेटीएम के ही पैसे को Bank Account में ट्रांसफर करेंगे और किसी और एप्लीकेशन की मदद से ऐड मनी करने वाले। और दोस्तों एक बता दूँ, क्रेडिट एप्लीकेशन के बारे में अब तक आप लोगों को पता नहीं होगा या आप लोग जानते नहीं होंगे, तो दोस्तों क्रेडिट एप्लीकेशन इंडिया का सबसे ज़्यादा Credit card के ऊपर कैशबैक देने वाला एप्लीकेशन है। इसमें आप जब फर्स्ट टाइम के लिए आपका Credit card का बिल पे करते हो तो आपको मिलता है पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये तक का कैशबैक, और उसी के साथ साथ हर एक बिल पेमेंट के ऊपर कैशबैक मिलता है, credit card to bank transfer होता है। ऐसे ढेर सारे यहाँ पे आप लोगों को ऑफर्स और कैशबैक देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ज़्यादा बकबक नहीं करूँगा, सीधा टॉपिक पे आता हूँ। तो दोस्तों आज के Video में आप लोगों को दो एप्लीकेशन लगने वाले, एक का नाम है माई जियो एप्लीकेशन और दूसरा का नाम है पेटीएम। तो दोस्तों माई जियो एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करोगे तो आप लोगों के सामने ऊपर थ्री लाइंस आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ, ये थ्री लाइंस आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। वहाँ पे आप लोगों को नीचे आना है। नीचे आने के बाद आप लोगों को सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। जैसे आप सेटिंग्स के अंदर आओगे तो आप लोगों को यहाँ पे जियो पे सेटिंग देखने को मिल जाएगी। ओके, यहाँ पे जैसे जियो पे सेटिंग के ऊपर आप आओगे तो यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा लोड कर लो। यहाँ पे आप देख सकते हो आप लोगों को कुछ ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। फर्स्ट है पेटीएम, जियो मनी, फ़ोनपे, मोबीक्विक और सेव कार्ड। ओके, यहाँ पे आप और जियो ऑटो पे, ये इतने सिस्टम यहाँ पे दिए, लेकिन हमें पेटीएम को लिंक करना है। यहाँ का आगे का प्रोसेस आप लोगों को बहुत ज़्यादा लोगों को क्लिक हो गई होगी, समझ में आ गई होगी। तो दोस्तों यहाँ पे आपको आपका पेटीएम अकाउंट लिंक करना है। लिंक करने के बाद बाकी की एक्टिविटीज़ आपको मैं करके दिखाता हूँ। तो मैं लिंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो मेरा अकाउंट है मैं इसके ऊपर एक ये करूँगा, क्योंकि मेरा जो पेटीएम का नंबर और ये जियो का नंबर दोनों डिफरेंस है। तो देखता हूँ थोड़ा पाउच करके और पेटीएम का नंबर डाल देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने मेरा पेटीएम का नंबर डाल दिया। यहाँ पे अभी मुझे ओटीपी आएगी, देखते हैं कि ओटीपी आने के बाद क्या होता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं ओटीपी डाल देता हूँ।
Four seven three double zero eight. Okay, O T P डालने के बाद आप लोगों को वेरीफाई कर लेना है। जैसे कि ओ टी पी डाला मैंने, वेरीफाई कर लिया, यहाँ पे मेरा अकाउंट लिंक हो गया। अभी आप बैलेंस देख सकते हो आठ सौ निन्यानवे रुपये मेरे अकाउंट में अभी बैलेंस अवेलेबल है। अभी हमें क्या करेंगे, इसमें ऐड मनी करेंगे, लेकिन कैसे करेंगे, यहाँ पे तो कोई ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो पेटीएम और साइड में आप एक एरो देख रहे होगे, तो उस एरो को आपको क्लिक करना है। जैसे कि मैं इसे क्लिक करता हूँ, एरो को क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो एक डी लिंक अकाउंट और ऐड मनी। यदि आप चाहे तो आपका अकाउंट को यहाँ से डी लिंक करवा सकते हो और यदि चाहे तो यहाँ से ऐड मनी करते हो। नीचे भी आप लोगों को ऐड मनी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों मैं ऐड मनी के ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट तीन सौ दिया है, आपको जितना चाहिए उतना कर लेना। मैं यहाँ पे पाँच सौ रुपये ऐड मनी करूँगा। पाँच सौ नहीं, वहाँ पे मेरा आठ सौ निन्यानवे है। ओके, एक सौ ग्यारह, ओके, एक हज़ार एक सौ ग्यारह रुपये मैं यहाँ पे ऐड करने वाले। ओके, तो यहाँ पे मैं प्रोसीड के ऊपर क्लिक करूँगा। प्रोसीड के ऊपर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे जो भी Credit card है सारे Credit card देखने को मिल रहे हैं। मैं इस Credit card का नंबर डाल देता हूँ थोड़ा पाउच करके। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने Credit card का नंबर डाल दिया। ऐड टू पे के ऊपर मैं क्लिक करूँगा। अभी मुझे यहाँ पे मेरे आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से ओटीपी आनी है। ओटीपी आने के बाद मैं इसे ट्रांजैक्शन मेरा सक्सेस हो जाना है। लेकिन पिछली Video में बताया है कि मैंने ऐसे बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन किए हुए हैं कि उसकी वजह से मेरे ट्रांजैक्शन कभी-कभी फेल हो जाते हैं। ओके, तो मैं यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करूँगा, देखता हूँ कि ट्रांजैक्शन सक्सीड होता है कि फेल होता है। तो दोस्तों यहाँ पे दिखा दूँ, आई थिंक मेरा ट्रांजैक्शन फेल हो चुका है। यहाँ पे ये जो रेड कलर का एरो दिखाई दे रहा है उसकी वजह से लग रहा है, लेकिन देखते हैं अभी डिटेल्स अपडेट होने में थोड़ा समय लग रहा है, तो देखते हैं कि कितना समय लगता है। तो थोड़ा पॉज कर लेता हूँ मैं, अपडेट होता है तब तक। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा अमाउंट दो हज़ार दस रुपये ऐड हो चुके हैं, जो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। ओके, तो यहाँ पे आठ सौ निन्यानवे और ट्रिपल वन। ओके, तो यहाँ पे मैंने जो ऐड किया था वो सारे डिटेल्स यहाँ पे देखते हैं। अभी हम क्या करते हैं, पेटीएम एप्लीकेशन में जाके चेक करते हैं कि ये पैसे ऐड हुए कि नहीं। तो मैं पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं इसे वॉलेट के ऊपर मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रिपल वन रुपीज़ ऐड हुए जो आईसीआईसीआई बैंक के ऊपर से था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये पैसे और ये पैसे कुल मिला के आपको यहाँ पे लग रहे होंगे दो हज़ार दस रुपये हो गए। अभी इस पैसे को हम बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे। अभी देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो send money to bank account, यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उसको क्लिक कर देना है। जैसे उसे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा zero percent charges instead of five percent. तो यहाँ पे मैं दो हज़ार दस रुपये इंटर करता हूँ और यहाँ पे मैं प्रोसीड टू पे के ऊपर क्लिक करूँगा। सिलेक्ट सेविंग बैंक अकाउंट, तो मैं यहाँ पे ऐसे आ, मेरा जो पेटीएम पेमेंट बैंक है उसको ही सिलेक्ट किया और प्रोसीड के ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो जीरो परसेंट चार्जेस के साथ यहाँ पे पैसा मेरे बैंक अकाउंट में सक्सेसफुली आ चुका है। और अभी मैं आप लोगों को बैंक अकाउंट में जाके दिखा देता हूँ कि वहाँ पे भी मुझे अमाउंट आया है कि नहीं आया। ओके, तो यहाँ पे मैं अभी ट्रांजेक्शन, तो यहाँ पे हमने ये देख लिया। अभी मैं बैंक अकाउंट में जाके आप लोगों को चेक करके दिखा देता हूँ, थोड़ा पॉज कर लेता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं आप लोगों को ट्रांजैक्शन के कुछ डिटेल्स दिखाने की कोशिश करूंगा, जो आप देख सकते हो two thousand ten rupees received from Paytm. तो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि ये Video आप लोगों को अच्छी लगी होगी। यदि ये Video आप लोगों को अच्छी लगी होगी, इस Video से रिलेटेड कोई भी इशू, कोई भी क्यूरी रहेगी, आप हमें कमेंट में बता सकते हो। और आप लोगों को ज़्यादा ही आ, कोई दिक्कतों का सामना आता है तो आप इस पर रिप्लाई कर देना, लेकिन मैं आप लोगों को इंस्टा पे ज़्यादा ये करूँगा, क्योंकि कभी कभी मैं इंस्टा से आप लोगों को कॉल करके आपके प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। इसलिए मैं आप लोगों को ज़्यादातर बोलता हूँ कि आप लोग मुझे प्रॉब्लम होगी तो Instagram पर आप डीएम करो, वहाँ पर आपकी प्रॉब्लम मुझे लग रहा है कि कुछ मेजर प्रॉब्लम है तो मैं आपसे कॉल करके face to face video call करके मैं बात करता हूँ। तो ये मैं आप लोगों के लिए इसलिए बोलता हूँ कि आप इंस्टा पे मुझे डीएम कर दो। ओके, तो दोस्तों आज के Video में बस इतना ही था। कल फिर मिलेंगे एक नए Video के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, have nice day.